हेलो एवरिवान, वेलकम तो माई चैनल नमबर की निडल्स का मैंने यूज किया है और यह देखिए फ्रेंड्स यह मैंने चुन्नी की इतनी चोड़ी-चोड़ी मैंने इसकी पटियां बना ली है आपके पास कोई भी चुन्नी हो या साड़ी हो कोई भी कपड़े की पटि हो तो आप ऐसे पटियां बना लीजिए तो यहाँ पर slip note भी लगा सकते हो और आप ऐसे इसको इस सूनली से ऐसे दबा लीजिए और आप ऐसे ठंदे भी डाल सकते हो यह देखिए हमारे होगे दो दहन से देखिए तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस इसी तरीके से फ्रैंड्स मैं इसमें थ Merkel दाल लेती हूँ 32 फंदे डालने के बाद फिर हम आपना इसमें के डिजाइन स्टाट करेंगे इस इसमें 32 फंदे मैं इसमें डाल लिया हैं अब देख्ये 1 जो से ही हम अपना डिजाइन स्टाट करेंगे फस्ट वाले को उतार लेंगे और सेकिंड वाले फंदे के एक के दो बनाएंगे एक बार बना दिया पट्टी को पीछे करेंगे और इसको हम एक बार और बना देंगे पट्टी को अपनी तरफ लेके आएंगे और ये आगे के फंदे हम ये उल्टे उल्टे बना लेंगे एक फंदा हमने बढ़ा लिया है इसलिए इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा ओपर ये बहुत ही जल्दी जल्दी बनके कंप्लेट होगा देखिए इसमें जब भी आप साड़ी और चुन्नी से बनाओ तो देखिए फ्रेंट्स इतनी जब आपकी बड़ी पट्टी बच जाए तब भी आपने इसमें जोएंट लगाना है दूसरी पट्टी लेंगे और इसके अंदर ऐसे रख के ऐसे रोल करतेगे थोड़ा सा पकड़के रखेंगे इसको जब तक हमारा जोएंट इसमें अंदर ना चला जाए यह देखिए और लास्ट के दो फंदे हम छोड़ देंगे यह देखिए एक और दो पट्टी को पीछे कर लेंगे पलट लेंगे फस्ट वाले को ऐसे उतार लेंगे और यह पूरी रो ऐसे ही उल्टा उल्टा बना के प्लास्ट तक इसे कंपिलिट करेंगे तो मैं इसी तरीके से इसे उपर तक बना लेती हूँ देखिए उपर तक आ गई हूँ यह हमारा बड़ा वाफंदा था इसको भी हम बना लेंगे और किनारे वाले फंदे को देखिए हम ऐसे सीधा बनाएंगे पलट लेंगे आप देखिए फर्स्ट वाले को ऐसे ही उतारेंगे फिर से हम इसका एक का दो बनाएंगे ध्यान से देखिए पट्टे को अपनी तरफ कर लेंगे और यह यह जो हमारी है फ्रेंट्स यह हमारी बैक साइड बनेगी आप इसको इसके बैक साइड में ऐसे दबा दीजिए या आप इसको ऐसे साथ में बना लीजिए यह देखिए हम इसको बैक साइड से भी बहुती सफाई के साथ बना के हम इसे कंप्लीट करेंगे कोई वे इसमें नोट नजर नहीं आएगी इसमें दबा लिया है तो फ्रेंट्स दूसरा फंदा हमने बढ़ा लिया है और पीछे हम फिर से 2 फंदे छोड़ देंगे इसी तरीके से मैं इसमें आगे 6 फंदे मैं इसमें और बढ़ाऊंगे और पीछे मैं 2 दो करके 16 फंदे मैं पीछे ऐसी तरीके से छोड़ दूँगे अगर आपको 40 फंदे का बनाना हो तो 40 फंदे में आप ऐसे ही 20 फंदे पीछे 2 दो करके छोड़ दीजिए और आगे 10 फंदे आप बढ़ा लिजिए यह देखिए यह दो करके हम यहाँ पे 16 फंदे छोड़ देंगे और यहाँ पे मैं इसमें 8 फंदे बढ़ा लिती हूँ जब तक मैं इसको बना लिती हूँ आप भी बना लीजिए फिर मैं आपको उपर का दिखाऊं यह देखिए फ्रेंट्स इसमें मैंने 1,2,3,4,5,6,7,8 8 लाइन हमारी बन गई है 8 फंदे हमारे बढ़ गई है और यह देखिए पिछे 1,2,3,4,5,6,7 और यह आठ यहाँ तक हमने अपने फंदे छोड़ दिये हैं और यह आगे देखिए 1,2,3,4,2,2 करके गिने हैं 8 फंदे हमारे बढ़े हुए हैं और यह बीच के हमारे 16 फंदे यह बचे हुए हैं देखिए 1,2,3,4,5,6,7,8 और यह 16 फंदे भी हम अब दो-दो करके छोड़ेंगे जैसे हमने पीछे छोड़े हैं और लेकिन यहाँ पर कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे अभी हम यहाँ पर आगे इस फ्लावर की गोलाई बनाएंगे तब हमारे यह हार्ट शेप बनेगी आगे से हम यह देखिए ऐसे हमारे यह अभी बनी है उपर से अब हम गोलाई बनाएंगे तो उपर से हम कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे नहीं गटाएंगे सिंपल बनाएंगे और पीछे हम दो-दो फंदे जैसे छोड़ते आए हैं इसी तरीके से मैं यह 16 फंदे भी पीछे छोड़ दूँगे एक बार देख लेजिए सारे फंदे हम छोड़ देंगे हमारे बड़े वे फंदे बच जाएंगे उपर सारे फंदे हम 32 फंदे छोड़ देंगे यह दो और छोड़ दिये और यहीं से हम अपत से बुड़ जाएंगे राइट साइड से इसको मैं कम्प्लीट करूँगे यह देखे उपर तक आ गए हैं हम इसको आप हमेशा ऐसे सीधा ही बनाएगा यह देखे जब आप सीधा बनाओ गए तो ऐसे हमारे किनारे की फिनिशिंग आएगी और इस साइड से हम इसको ऐसे उतार लेंगे ऐसे ही सिंपल बनाएंगे यह देखे इसी तरीके से हम बनाएंगे आगे से सिंपल और पीछे हम दो फंदे फिर से हम छोड देंगे तो फ्रेंड्स इसी तरीके से मैं इसे कंपलीट करूँगे यह दो दो करके सारे ही फंदे मैं छोड लूँगे फिर मैं आपको उपर का हाऊंगे, फिर से हम दो खुन दे, छोड़ देंगे, फिर से छोटी होगी, एक बार फिर से देखे लिजे फ्रेंड्स, कि हम इसमें जॉइंट कैसे लगाएंगे, ताकि बिगिनर्स को कोई प्रोब्लम ना आए, इसे पकड़के रखें, और ऐसे दबा दीजे, इसको इस साइड से भी, यह दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे, और हम यही से वापस मुड़ जाएंगे, तो फ्रेंड्स, यह सारे फंदे में छोड़ लूँगी, उपर बढ़े हुए फंदे आठे मेरे बच जाएंगे, उसके बाद मैं आपको दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, और यह आठ, आठ फंदे हमारे बढ़े हुए हैं, यह दो फंदे भी हमने पीछे छोड़ दिये, यह देखिए, यह सोला फंदे थे, हमारे बीच में यह भी हमने सारे छोड़ दिये हैं, और यह सोला फंदे हमने जब छोड़ दे थे, ये फंदे हमने बढ़ाए थे आप देखिए पिछे करके इसको हम सिधा बनादेगे आप देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा इसमें चेंज आएगा आप द्यान से देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ फंदे तो हम ये बना लेंगे और आगे के सोला फंदे देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारें, बारें, तेरें, चोदें, 15, और ये 16, 16 फंदे हमने जो उपर की गुलाई बनाई थी, तब हमने ये छोटे थे, ये हमने सारे बना लिए, ये पिछे के हमारे ये 16 फंदे बच गई हैं, इस रोकों में ऐसे ही उल्टा बनाती हुई, मैं इसे कंप्लीट करूंगे, ये देखिए, पलट लेंगे, इसको हम सिधा बना देगे, ये देखिए, यहां तक हमने फंदे अपने बना लिए हैं, अब देखिए, अब जैसे फ्रेंड्स हमने फंदे बढ़ाए थे, इसी तरीके से हम गटाएंगे, द्यान से देखिए, दो फंदे का हमने एक कर लिया, एक फंदा हमने गटा लिया, इस रोको मैं यहां तक बना लिया है, अब देखिए, यह दो फंदे हम इसमें एड कर लेंगे, अब तक हम दो दो फंदे छोड़ते आये थे, और हमारा बीच में गैप आएगा, तो ऐसे बीच में से फंदा एक फंदा यहां से गटाएंगे दो फंदे पिछे से इसमें एड़ कर लेंगे स्टार्टिंग में हमने क्या किया था एक फंदा हमने बढ़ाया था और दो फंदे हमने पिछे छोड़ दिये थे अब हम उपर से फंदा गटाएंगे और यहां से दो फंदे हम एड़ कर लेंगे एक बार और दिखाऊंगे मैं आपको इस रोको मैं उपर तक इसी तरीके से बनाऊंगे यह देखे उपर तक आगई हमें इसको आप हमेशा सीधा ही बनाएगा भोती सफ़ाई के साथ यह बनके आपका कंप्लेट होगा अब फिर से देखे एक बार दूसरा फंदा मैंने यह अंदरवाल से दो के एक कर दिये दूसरा फंदा हमने कटा लिया छे फंदे हमारे और बच गए और इस रोखो मैं नीचे तक लेके जाऊंगी बनाते हुए देखे नीचे तक आगई हुए यह दो फंदे हमने पिछली बार इसमें एड़ किये थे दो हम और आगे से करेंगे उससे पहले आप ऐसे गैप बहने के लिए फंदा उठाईए और दो का एक करते जिए यह देखे और हम यहीं से बापस मुड़ जाएंगे यह देखे एक दो तीन च्यार पांच छे छे हमारे दो करके जोड़े बच्चे वें बारा फंदे और छे फंदे मैं उपर से फ्रेंड्स यहां से गटाऊंगे तो मैं यहां से फंदे गटा लेती हूँ एक फंदा मेरा जिब रह जाएगा तब तक मैं इसी तरीके से बनाऊंगे लास्ट वाला मैं आपको दिखाऊंगे मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ यह देखिए उपर की हमारी गोलाई यहां पे बन गए थी और यह हमारे फंदे गटने शुरू हो गए थे यह देखिए अब आपको इसकी शेप अलग से दिखाये देगी और यह देखिए लास्ट के दो फंदे हमारे यह बचे हुए हैं और एक फंदा और हम लास्ट का आठवा फंदा घटा देंगे, यह देखिए, जितने भी फ्रेंट्स आप फंदे बढ़ाओ, आठ बढ़ाओ या तस बढ़ाओ, उतने फंदे फिर आपने ये उसी तरीके से घटा ने हैं, ने तो हमारी शेप यहाँ पर खराब हो जाएगी, तो मैं इस रोको नीचे तक लेके जाऊंगी, बनाती हुई, यह देखिए, लास्ट के फंदे भी हम इसमें एड़ कर लेंगे, और गैप भरने के लिए ऐसे एक बीच में फंदा उठाएंगे, और दो का एक कर देंगे, और इसको भी हम बना लेंगे, यह देखिए एक, दो, तीन, च्यार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, तेरह, चोदह, पंदरह, और सोलह, सोलह हमारे पास यह जोड़े हैं, बतिस फंदे हमने डाल लेंगे, बतिस फंदे हमने फिर से अपने इसमें कर लिए हैं, अब यह देखिए, इस साइड से मैं इस को उपर तक लेके जाओंगे, ऐसे ही उल्टा-उल्टा पनापती हुए, यह देखिए, पूरी रोमेने उतार ले है, यह देखिए, फ्रेंट्स, यह हमारा हाफ हार्ट हमारा यह बन गया है, अब इसी को हम दुबारा जैसे हमने बनाया है, हम यहाँ पर ऐसे रिपीट करें तो हमारा यह पूरा हार्ट बन जाएगा, सेम प्रोसेस आपने ऐसे ही रिपीट करना है, आठ फंदे हमने बढ़ाने हैं, दो-दो करके पीछे छोड़ने हैं, फिर जो आगे के 16 फंदे बच जाएंगे, उनकी हम उपर गोलाई बनाएंगे, उपर से ऐसे ही बनाएंगे, प पूरे ही फिर हमें सारे फंदे छोड़ देंगे उपर तक, फिर एक बार हम वो बड़े हुई 8 फंदे और 16 फंदे वो हम बना लेंगे, उसके बाद फिर हम अपने यहां से जैसे हमने गटाई शुरू करी थी, इसी तरीके से हम गटा लेंगे, और दो-दो फंदे जो हमारे 16 फंदे बच जाएंगे, उनको हम दो-दो करके एड कर लेंगे, सेम प्रोसेस आपने उपर फिर से रिपीट करना है, एक बार देख लीजिए, यही से हम अपना फंदा बढ़ाना स्टार्ट करेंगे, यह देखिए, एक फंदे के दो बना लिये हैं, एक फंदा हमने अपना बढ़ा लिया, पूरी रोकों मैं बनाती हुई, नीचे तक जाऊंगी, यह देखिए, नीचे तक आ गए हूँ मैं, दो फंदे फिर से छोड़ दूँगी, और यही से वापस मुड़ जाएंगे, तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैं 16 फंदे छोड़ लेती हूँ, आगे यह को अलग से शेप इसके दिखाई देगी, और पिछे देखिए, यह 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, और यह 8, यहां तक 16 फंदे छोड़ दिये हैं, यह 16 फंदे उपर के बच्चे हुए हैं, और 8 हमारे बड़े हुए, तो उपर से जैसे हमने फ्रेंड्स इसकी गुलाई बनाई थी, इसी तरीके से उपर से इसकी गुलाई बनाएंगे, यहां से अभी हम कोई फंदा नहीं गटाएंगे, इनको हम इसी तरीके से बनाएंगे, और जो हमारे 16 फंदे बच्चे हुए हैं, इनको भी हम दो दो करके छोड़ देंगे, सेम जैसे हमने निचे बनाया था, इसी तरीके से मैं दुबारा इसलिए repeat कर रही हूं friends ताकि beginners को कोई भी problem ना आए बिल्कुल सेम जैसे निचे बनाया है उसी तरीके से आपने ये उपर का second part भी इसका बनाना है फिर ये हमारा पूरा heart बनके complete होगा बहुत सुंदर इसके दिल की shape आएगी ये देखिए और ये दो से फंद्य भी हमखोड़ देंगे तो ये दो दो करके हम ये जो हमारे 14 से पजह गई है ये वी मैं दो दो करके छोड़ लेटी हूं आगे का Tal दो कुल मैं आपको बात में बता धू product देखिए ये छोड़ दिये हैं, दो फंदे बचे हुए हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और ये आठ, आठ फंदे हमारे बड़े हुए हैं, ये लास्ट के दो फंदे भी हमने छोड़ दिये हैं, बिल्कुल सेम जैसे नीचे बनाया था, उसी तरीके से, लेकिन फिर भी, जहां baby friends इसमें change है वो मैंने आपको दिखाया है दुबारा भी ताकि कोई भी आपको problem इसमें ना आए बनाने में आप आसानी से बना लो इसको यह देखे अब हम क्या करेंगे जैसे पहले गिया था 8 फंदे हम अपने यह बना लेंगे 3 4 5 6 7 8 हमारे बड़ेवे फंदे हैं यह आगे के 16 फंदे एक, दो तेन चार पांच चे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे तेरे 14 15 और यह 16 यहीं से मुड़ जाएंगे और यह देखे एक, दो, टीन, चार, पांच, छे, साथ, और यह आठ यह 16 फंदे हमारे बच गे यह हम एक एक फंदा गटाएंगे जब हम दो तो एड करेंगे इस रोकों में कंप्लिट करूँगे यह देखे यहां तक हमने अपने फंदे बना लिए फ्रेंड अब हम क्या करेंगे एक फंदा हम उपर से अपना गटाएंगे एक फंदा हमने अपना गटा दिया और इस रोकों में नीचे तक लेके जाऊंगे यहां तक बनाती हुई मैं इसे ले आती हूँ यह देखिए दो फंदे हम इसमे एड करेंगे उससे पहले हम अपना gap खत्म करेंगे यहां पर आपको gap खत्म करना पड़ेगा फ्रेंड्स यह देखिए दो फंदे का एक आप करना मत भूलिएगा नहीं तो हमारी फंदे बढ़ जाएंगे दो फंदे हमने एड़ कर लिए और यहीं से वापस मुड़ जाएंगे यह एक दो दो करके सारे फंदे हमने फंदे हमने एड़ करने है और यहां से एक एक फंदा हमने गटाना है तो जैसे हमने ये नीचे बनाया था, इसी तरीके से मैं इसको यहाँ पे फंदे अपने ये गटा लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको आगे का बता हूँ, ये देखिए, साथ फंदे मैं यहाँ पे गटा लिये हैं, आठवा फंदा गटाएंगे और दो फंदे मेरे लास्ट का फंदा, दो फंदे का एक कर देंगे, इस रोपों मैं नीचे तक लेके जाऊंगे, इसी तरीके से बनाते हूँ, ये देखिए, लास्ट के दो फंदे भी मैं इसमें एड कर लूँगे, कैप बखने के लिए फंदा उठाएंगे, दो काई कर देंगे, गैप नजर नहीं आएगा, और ये हमारा बन के कम्पलीट हो गया है, ये देखिए, बिलकुल कम्पलीट हो गया है, तो फ्रेंट्स इसमें ये चार हार्ट बनेंगे, ये मेरे पास देखिए रेड ये बच गई है, अगर मैं दूसरा भी इसे कलर से बनाऊंगे, तो फ्रें से फस्ट वाला रेड बना दिया दूसरे वाला हाट किसी दूसरे कलर का बना दिया फिर तीसरे वाला आप जब बनाओगे तो जो यहां पर आएगा वो रेड कलर का बना सकते हो अगर आपके पास है ज्यादा कपड़े की पटिया है तो आप दो कलर से भी बना सकते हो चारों ह अलग-अलग color से बनाऊंगी और यहां से हम इसमें देखिए अब तक यह बिल्कुल दोनों साइड से एक जैसा है यह देखिए उल्टा-उल्टा तो मैं यहां से इसमें second color लगाऊंगी यह देखिए आप इसको ऐसे tight कर लीजिए इसको भी आप ऐसे दबा लीजिए और यह पूरी रो मैं इसी तरीके से बना लूँगी अगर आपको रेड के कट करनी है तो आप इसको काटके और इसी के अंदर ऐसे ही आप दबा लीजिए बैक साइड में यह देखिए और यह पूरी रो में इसी तरीके से बना के कंप्लेट करूंगी इस देखिए हैं इस रो में हमने अपना कलर चेंज कर लिया है और यहां से फिर से हम अपना वही रिपीट करेंगे जो हमने नीचे किया है यह देखिए इसी तरीके से हम एक बार एक फंदे को दुबारा फि पीछे छोड़ देंगे जैसे हमने ये नीचे बनाया है इसी तरीके से आपने रिपीट करते जाना है फ्रेंट्स एक बार बढ़ाने हैं फिर गोलाई बनानी है फिर गटाने हैं तो इसी तरीके से आपने बनाना है और कलर चेंज करते जाना है तो फ्रेंट्स आपको में नेट जाइन के साथ थेंक यू